इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मथुरा में श्री कृष्ण जन्मभूमि मंदिर से सटे शाही ईदगाह परिसर के एएसआई सर्वे को मंजूरी दे दी है। कोर्ट ने शाही ईदगाह परिसर के सर्वे के लिए अदालत की निगरानी में एक एडवोकेट कमिश्नर की तकर्रुरी की मांग कबूल कर ली है।
हिंदू फरीक के वकील विष्णु जैन ने बताया, एडवोकेट कमिश्नर की तकर्रुरी हम जारी कर रहे हैं। कोर्ट ने शाही ईदगाह परिसर के एएसआई सर्वे को मंजूरी दे दी है। हालांकि एएसआई सर्वे कब से होगा, कितने लोग इसमें शामिल होंगे, ये सब 18 दिसंबर को तय होगा। दरअसल भगवान श्री कृष्ण विराजमान और सात दूसरे लोगों ने वकील हरिशंकर जैन, विष्णु शंकर जैन, प्रभाष पांडे और देवकी नंदन के जरिए से इलाहाबाद हाईकोर्ट में दरख्वास्त दायर कर एएसआई सर्वे की मांग की थी। दरख्वास्त में दावा किया गया था कि भगवान श्री कृष्ण की पैदाइश की जगह मस्जिद के नीचे है और वहां कई इशारे हैं जो ये साबित करते हैं कि मस्जिद एक हिंदू मंदिर था। एडवोकेट विष्णु शंकर जैन के मुताबिक दरख्वास्त में इलाहाबाद हाईकोर्ट के सामने ये पेश किया गया था कि वहां एक कमल की शक्ल का सतून मौजूद है जो हिंदू मंदिरों की खासियत है।
बुधवार को संसद में कुछ लोगों के घुसने का मामला सामने आया था। लोकसभा की हिफाजत में बड़े खिलाफवर्जी के पांचवें संदिग्ध को गुरुग्राम से पकड़ लिया गया है, जबकि छठा अभी भी फरार है। पांचवें संदिग्ध विशाल शर्मा ने मंसूबे बनाने वाले उन चार लोगों को पनाह दी थी।
सागर शर्मा और मनोरंजन डी ने सेशन के दौरान सामाइन गैलरी से लोकसभा के अंदर छलांग लगाई थी और पीली गैस का छिड़काव किया था। संसद के बाहर अमोल शिंदे और नीलम देवी मुखालिफत करते पाए गए थे। दूसरा साथी ललित फरार चल रहा है। 2001 के दिन संसद पर हुए हमले की बरसी पर आरोपियों ने इस घटना को अंजाम दिया। इस पूरे मामले को लेकर विपक्ष bjp सरकार पर हमलावर है। दिल्ली पुलिस ने यूएपीए, आईपीसी की धारा 120 बी और चार सौ बावन के तहत मामला दर्ज कर लिया है। छह आरोपी अलग-अलग राज्यों के हैं, लेकिन वे एक दूसरे को जानते थे। ये सभी बेरोजगार हैं। ये सभी एक दूसरे को पिछले चार साल से सोशल मीडिया के जरिए जानते थे। अभी ये नहीं पता चल पाया है कि वो किसी तंजीम के लिए काम करते थे या नहीं। इस मामले को लेकर होम मिनिस्ट्री ने जांच के हुक्म दिए हैं। सीआरपीएफ के महानिदेशक अनीश दयाल सिंह की कयादत में एक पैनल तश्कील की गई, जिसमें अन्य सुरक्षा एजेंसियों के मेंबरान और माहिर शामिल हैं। संसद की सुरक्षा में हुई चूक के मामले में बड़ी कार्रवाई की गई है। संसद भवन सुरक्षा स्टाफ से जुड़े हुए आठ लोगों को सस्पेंड कर दिया है। दरअसल संसद पर आतंकी हमले की बाईसवीं बरसी पर सुरक्षा में एक बड़ा उल्लंघन तब हुआ जब शून्यकाल के दौरान दो घुसपैठिए विजिटर गैलरी से लोकसभा कक्ष में कूद गए। ये दोनों शख्स एक बेंच से दूसरे बेंच पर भागने लगे। तभी एक शख्स ने जूते से निकालकर कोई पीले रंग की गैस स्प्रे कर दी। इस दौरान संसद में अफरा तफरी मच गई।
सांसद यहां वहां भागने लगे। हालांकि कुछ सांसदों ने उन्हें पकड़ लिया और सुरक्षाकर्मियों के हवाले कर दिया। लोकसभा के अंदर जब दो लोग कूदे तभी संसद के बाहर पुलिस ने प्रदर्शन करते हुए एक मर्द और एक खातून को गिरफ्तार किया। दोनों कनस्तरों से कलर गैस का छिड़काव कर रहे थे और नारे लगा रहे थे। दोनों की पहचान अमोल और नीलम के रूप में हुई।
संसद में हुई बड़ी चूक के मामले में अब शिवसेना यूबीटी सांसद संजय राउत का बयान भी सामने आया है। उन्होंने कहा कि सरकार तो मुंह बंद करके बैठी है, देश के युवाओं की दिशा बदल रही है, वो निराश है, इसके लिए सरकार जिम्मेदार है, लेकिन सरकार सभी राज्यों में शपथ ग्रहण समारोह में व्यस्त है, देश की सुरक्षा से खिलवाड़ हुआ है।
इस दे, इस देश के युवाओं की दिशा बदल रही है, वो निराश है, हाँ, विफलता से निराश है, उसके लिए सरकार जिम्मेदार है। लेकिन सरकार निवडणूक के प्रचार में, चुनाव के प्रचार में है, प्रधानमंत्री से गृह मंत्री तक, संरक्षण मंत्री, रक्षा मंत्री तक, पूरी सरकार राज्य, सभी राज्यों में शपथ ग्रहण समारोह में बिजी है। यहां की सरकार कौन मंत्री बनेगा, कौन जाएगा, उस काम में बिजी है। तो ये युवा है, बेरोजगार युवा है, महंगाई है, उसके ऊपर कौन अपनी आवाज उठाएगा, सरकार क्या कर सकते उसमें? तो ये विफलता आती है लोगों के मन में। इस, लेकिन जो रास्ता चुना है ये लोगों ने, वो रास्ता ठीक नहीं है, देश का सुरक्षा से खिलवाड़ हुआ है।
गुज़िश्ता रोज संसद में जो बवाल हुआ उससे पूरा मुल्क हैरान है। बता दें कि 13 दिसंबर 2001 को संसद पर दहशतगर्दाना हमला हुआ था, जिसके बाद वहां की हिफाजत बढ़ा दी गई। लेकिन कल जो संसद में हुआ उसने कई सवाल खड़े कर दिए हैं। इस पूरे मामले पर Tehzeeb TV से बात की सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट महमूद प्राचा ने।
सर, किस तरह देख रहे हैं आप ये संसद भवन के अंदर इस तरीके की जो है इतनी बड़ी सुरक्षा में चूक?
बाकी सब चीज़ें छोड़ के इसमें जो सुरक्षा का इंचार्ज है देश के, वो हैं हमारे होम मिनिस्टर साहब, और हमेशा होम मिनिस्टर साहब ही होते हैं। तो ये उनकी चूक है, उनकी नाकामी है, उनका फेलियर है, और इस फेलियर को तस्लीम करके उनको तुरंत इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। और अगर वो इस्तीफ़ा ना दें तो modi जी को उनको होम मिनिस्ट्री से निकाल देना चाहिए, उनको फाइनेंस मिनिस्टर बना दें, उनको कोई और ज़्यादा जो ल्यूक्रेटिव पद है वो दे दें, लेकिन होम मिनिस्ट्री के वो लायक नहीं है। आज ये देश ने, पूरे देश ने नहीं, पूरी दुनिया ने देख लिया है कि पार्लियामेंट हाउस उस समय, जबकि प्रधानमंत्री जी भी वहीं थे, उस समय इतनी बड़ी सुरक्षा में चूक हुई है या कुछ और हुआ है, उसकी कोई एक्सप्लेनेशन हो ही नहीं सकती कि यहाँ अब कोई देश को दूसरा होम मिनिस्टर चाहिए।
13 दिसंबर 2001 को संसद में इसी तरीके का आतंकी हमला हुआ था और आज जो ये हमला हुआ है इस 13 दिसंबर को प्रधानमंत्री खुद अंदर मौजूद थे। कितना बड़ा ये एक मामला बन सकता था?
देखिए, 2001 में 13 दिसंबर को ही जब हुआ तो उसको कहा जा सकता है कि सुरक्षा व्यवस्था में चूक थी।
और क्योंकि वो पहली बार हुआ था ऐसा, तो चूक कही जा सकती है। ये तो ब्लंडर है।
मध्य प्रदेश हुकूमत राम मंदिर के अभिषेक के लिए उत्तर प्रदेश के अयोध्या जाने वाले भक्तों का इस्तकबाल करेगी। राम मंदिर की अभिषेक तकरीब 22 जनवरी 2024 को होने की उम्मीद है।
bjp विधायक दल के नेता और उज्जैन साउथ से विधायक मोहन यादव ने बुधवार को भोपाल में एक बड़ी तकरीब में मध्य प्रदेश के नए वजीर आला के तौर पर हलफ उठाया। बुधवार को अपनी पहली कैबिनेट बैठक करने के बाद पत्रकारों से बात करते हुए सीएम मोहन यादव ने कहा कि मध्य प्रदेश के तमाम भक्त राम मंदिर अभिषेक के मौके पर अयोध्या आएंगे और रास्ते में उनके माथे पर तिलक लगाकर उनका इस्तकबाल किया जाएगा। सीएम यादव ने राम मंदिर तहरीक के दौरान कार सेवकों के सामने आई मुश्किल समय को याद किया और कहा कि अब समय आ गया है कि अयोध्या में भव्य राम मंदिर देखने का उनका ख्वाब पूरा होने के समय उन्हें सभी जरूरी सहूलियात फराहम की जाएं। एक सीनियर अफसरान के मुताबिक अभिषेक तकरीब में शामिल होने के लिए अयोध्या जाने वाले भक्तों के लिए खाना, पानी और दूसरी जरूरी सहूलियात समेत सभी मुमकिन इंतजामात किए जाएंगे। उत्तर प्रदेश की सरहद से लगे इलाकों में ये इंतजामात किए जाएंगे ताकि लोग बिना किसी परेशानी के अयोध्या जा सकें। अगर जरूरत पड़ी तो भक्तों को अयोध्या ले जाने के लिए तीर्थ दर्शन स्कीम की तर्ज पर स्पेशल ट्रेनों का इंतजाम किया जाएगा। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में तीर्थ दर्शन स्कीम के तहत रियासत के सीनियर शहरियों को मुल्क के शिनाख्त शुदा तीर्थ मकामात की मुफ्त यात्रा की सहूलियत फराहम की जाती है।
आज संसद के सरमाई इजलास का ग्यारहवां दिन है। आपको बता दें कि बीते बुधवार को संसद की हिफाजत में चूक होने के बाद काफी हंगामा हुआ था, जो आज भी जारी रहा। संसद में दाखिल होते ही तमाम विपक्षी दलों ने संसद की हिफाजत को लेकर मरकजी हुकूमत पर हमला बोला।
जिसके बाद राज्यसभा ने इंतहाई बदतमीजी के लिए सरमाई इजलास के बाकी हिस्से के लिए टीएमसी सांसद डेरेक ओब्रायन को बर्खास्त करने की तजवीज़ को पास किया। राज्यसभा के चेयरमैन के मुताबिक डेरेक ओब्रायन सदन के वेल में दाखिल हुए, नारे लगाए और सदन की कार्यवाही में खलल डाली, क्योंकि विपक्ष ने कल की सिक्योरिटी की खिलाफवर्जी की घटना का मुद्दा उठाया था। क्या कुछ कहा उन्होंने, सुनवाते हैं।
That the above mentioned member, Shri Derek O'Brien, be suspended from the service of the council for the remainder of the session under Rule 256. Those in favor will please say aye. Those against will please say no. I think the ayes have it, the ayes have it. The motion is adopted. Shri Derek O'Brien, member is suspended for the remaining part of this session.
आपको बता दें, इससे पहले आज सरमाई इजलास में सरकार को घेरने के लिए विपक्षी दलों ने बैठक भी की थी।
दिल्ली एनसीआर के लोगों को आज महँगाई का तगड़ा झटका लगा है। दरअसल राजधानी दिल्ली और इससे सटे नोएडा और गाजियाबाद में सीएनजी के दामों में बढ़ोतरी की गई है। नई कीमतें आज से ही लागू हो गई हैं।
ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के मुताबिक इन शहरों के लिए सीएनजी की कीमतों में एक रुपए प्रति किलो की बढ़ोतरी की गई है। ताजा बदलाव के बाद दिल्ली के लिए सीएनजी की नई कीमत छिहत्तर अशारिया पाँच नौ रुपए प्रति किलोग्राम, नोएडा के लिए बयासी अशारिया दो सिफर रुपए प्रति किलोग्राम और गाजियाबाद नोएडा के लिए इक्यासी अशारिया दो सिफर रुपए प्रति किलोग्राम हो गए हैं। गौरतलब है कि बीते 20 दिनों में सीएनजी की कीमतों में ये लगातार दूसरी बार बढ़ोतरी की गई है। इससे पहले बीते 23 नवंबर को भी दिल्ली एनसीआर में सीएनजी की कीमतों में एक रुपए प्रति किलोग्राम का इजाफा कर दिया गया था, जिसके बाद दिल्ली में सीएनजी की कीमत चौहत्तर अशारिया पाँच नौ रुपए प्रति किलोग्राम से बढ़कर पिछहत्तर अशारिया पाँच नौ रुपए प्रति किलोग्राम, नोएडा में अस्सी अशारिया दो सिफर रुपए प्रति किलोग्राम से बढ़कर अब इक्यासी अशारिया दो सिफर रुपए प्रति किलोग्राम, ग्रेटर नोएडा में उन्यासी अशारिया दो सिफर रुपए से बढ़कर अस्सी अशारिया दो सिफर रुपए और गाजियाबाद में उन्यासी अशारिया दो सिफर रुपए प्रति किलो से बढ़कर अस्सी अशारिया दो सिफर रुपए हो गई थी।
दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर विनय कुमार सक्सेना और वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने आज 500 नई इलेक्ट्रिक बसों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। वहीं सीएम केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली के लोगों को मैं मुबारकबाद देता हूं। दिल्ली मुल्क का वो शहर है जो इलेक्ट्रिक बसेज में नंबर वन पर है। आपको बता दें कि अब तक दिल्ली में 1300 इलेक्ट्रिक बसें हो गई हैं।
अपनी बसों की बात करेंगे। आ, मुझे बेहद खुशी है कि आज 500 बसेस इसमें इंडक्ट की गई हैं दिल्ली की सड़कों के ऊपर और मैं दिल्ली के लोगों को इस मौके पे बधाई देता हूं। मैं उपराज्यपाल महोदय का शुक्रिया अदा करता हूं, उन्होंने अपने बिजी शेड्यूल में से आज इस ओकेजन को ग्रेस करने के लिए समय निकाला। तो अब अपने पास 1300 बसें हो गई हैं दिल्ली में, इलेक्ट्रिक बसेस। तो दिल्ली अपने देश में वो शहर है जो नंबर वन इलेक्ट्रिक बसेस पे है और इसी तरह से हमारी कोशिशें जारी रहेंगी दिल्ली की परिवहन व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए।